तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे ADANI WILMAR के बारे में। क्वार्टर वन के रिजल्ट आने वाले हैं, उससे पहले हल्की सी नज़र अगर फंडामेंटल पर डालें तो कंपनी के फंडामेंटल मुझे डिसेंट लगे, ओके ओके लगे, इससे ज़्यादा बढ़िया हो सकते थे, बट कुछ दो तीन चीज़ें हैं जो बहुत ज़बरदस्त हैं अडानी ग्रुप में आपको देखने के लिए मिलेंगी। Forty two thousand thirty two crore की मार्केट कैप है, स्टॉक पी टू सिक्सटी सिक्स है, यानी कि स्टॉक आपको काफ़ी ज़्यादा महंगा मिल रहा है। सिक्सटी फोर की बुक वैल्यू है, जबकि स्टॉक ट्रेड कर रहा है तीन सौ तेईस रुपये के ऊपर। Return on capital employed nine point seven है, जो कि कम है। Return on equity one point nine two है, जो कि हद से ज़्यादा कम है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में कंपनी ने एक सौ साठ करोड़ कमाए, जबकि उम्मीद बहुत ज़्यादा लगा चुके थे रिटेल इन्वेस्टर। और उसके बाद सबसे जो अच्छा साइन इस कंपनी में मुझे लगा वो है एटी एट परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, कोई भी प्रमोटर होल्डिंग में चेंजेस नहीं है। पिछले तीन सालों की सेल्स मात्र ग्यारह परसेंट के अराउंड है, जो कि अच्छी नहीं है। Profit growth seventy two point nine percent down हुआ है, सेल्स कंपनी की बारह परसेंट डाउन हुई है। अच्छी चीज़ ये है कि आठ हज़ार एक सौ छियासी करोड़ रिजर्व में है, जबकि कर्जा कंपनी पे मात्र दो हज़ार छः सौ अट्ठाईस करोड़ के अराउंड है। एफ I ने zero point seventy three percent की होल्डिंग बना के रखी है, जो कि बहुत कम है, और डी I की होल्डिंग यहाँ पर zero point twenty five percent है। अब प्रमोटर होल्डिंग eighty seven point nine यानी कि तकरीबन एटी एट है। कोई भी प्रमोटर मैक्सिमम होल्डिंग अपनी रख सकता है अराउंड अराउंड सेवेंटी फाइव, जो कि उससे कम ही रखते हैं। बट अगर कंपनी में यहाँ पर होल्डिंग ज़्यादा है तो अब आपको एक चीज़ देखने के लिए मिलेगी कि कंपनी ओ एफ एस लेके आएगी, जिसके चलते आपको स्टॉक में बहुत ज़बरदस्त जंप दिखाई देंगे। अब अगर रिजल्ट की बात करें तो कंपनी का नेट प्रॉफिट पे आते हैं सीधा, जो कि लास्ट क्वार्टर में वन फिफ्टी सेवन करोड़ था, उससे पहले दो सौ एक करोड़, उससे पहले कंपनी लॉस में थी, और पिछले साल नाइन्टी सेवन करोड़, यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो ठीक है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी ने निराश किया। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे शिफ्ट कर जाएँ तो निराशा और ज़्यादा बढ़ जाएगी। वन फोर्टी एट करोड़ का प्रॉफिट था, उससे पहले फाइव एटी टू करोड़ का प्रॉफिट था, उससे पहले आठ सौ करोड़ का, उससे पहले दो सौ तीस, सात सौ तीस करोड़, छः, चार सौ पैंसठ करोड़। तो पिछले चार पाँच सालों में सबसे ज़्यादा कम प्रॉफिट कंपनी ने लास्ट ईयर हमें शो किया। एक्सपेक्टेशंस लगाना थोड़ा सा गलत हो सकता है, बट अगर फिर भी आपने यहाँ पर होल्ड करके रखा हुआ है और एग्जिट के मूड में है तो आपको एडवाइस दूंगा कि थोड़ा सा वेट कीजिए, रिजल्ट आने वाले हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इनके रिजल्ट आपको सबसे पहले देखने के लिए मिले तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए।